नमस्कार दोस्तों, Envirocademy पे आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, इस वीडियो में कुछ और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस पे बात करेंगे जो डिफरेंट डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम से लिए गए हैं और हमें पूरी उम्मीद है ये, अ, सभी कंपटीशन में आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रूफ होंगे। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, minerals left behind when part of rock is removed by chemical weathering process is called residual deposit. Chemical weathering के अथवा के द्वारा जब रॉक्स जो है वो रिमूव हो जाती हैं, उसके पीछे जो, जो मटेरियल बच जाता है रिमूवल के बाद में, वेदरिंग के बाद में जो है आपका जो मटेरियल बचता है उसको रेजिडुअल डिपॉजिट कहते हैं। Water table is a reference line, represents a hypothetical line below the surface where water is always present below the reference line. आप सभी को पता है वाटर टेबल जो है एक आपकी अपर लाइन है जिसके नीचे जो है आपका ग्राउंड वाटर प्रेजेंट होता है। तो option number C, water is always present below the reference line, इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है आपका फिर से, अ, जियो साइंस से रिलेटेड है। Geological process whereby one constituent in a mineral is progressively substituted by another is called replacement. अगला क्वेश्चन फिर से जो है अर्थ साइंस से, आपके जियो साइंस से रिलेटेड है। A landscape which shows a pattern of denudation in limestone and dolomitic rocks is known as karst topography. Karst topography तब बनते हैं जब आपके जो, अ, रॉक्स हैं लाइक लाइमस्टोन एंड डोलोमाइट वो डिसॉल्व हो जाते हैं। उनके डिसोल्यूशन की वजह से जो टोपोग्राफी, जो, अ, फीचर्स बनते हैं, अ, जो लैंडस्केप शेप्स, अ, बनती हैं वो बेसिकली कार्स्ट टोपोग्राफी कहलाती हैं। जैसे कि, अ, लाइमस्टोन और डोलोमाइट कहीं पे है रॉक्स, और वो रॉक्स जो हैं डिसॉल्व हो जाती हैं और उनके डिसॉल्व होने से आपका जो है एक अंडरग्राउंड ड्रेनेज सिस्टम जैसे स्ट्रक्चर बन जाती है, केव जैसे स्ट्रक्चर बन जाती है, उसको कार्स्ट टोपोग्राफी कहते हैं। What is the primary source of energy in most ecosystem? Sunlight. Which term refers to variety of species in a particular ecosystem? Diversity. बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है। बायोडाइवर्सिटी की डेफिनेशन जो है अलग-अलग तरीके से एग्जामिनर पूछता है आपसे, तो ज़्यादातर क्वेश्चन जिनमें वैरायटी, वेरिएबिलिटी जैसे शब्द यूज़ होते हैं कि variety of species, variability of species in a particular ecosystem, तो उनका आंसर डाइवर्सिटी या बायोडाइवर्सिटी ही होता है।
In which ecosystem would you find mostly coniferous, uh, trees such as pine and spruce? Taiga. Taiga biome जो है बेसिकली दुनिया का सबसे बड़ा बायोम है और यहाँ पे जो है आपके कोनिफेरस ट्री, अ, आपको देखने को मिलते हैं। बोरियल फॉरेस्ट यहाँ पे मिलता है और यहाँ पे टेम्परेचर बड़ा जल्दी स्विंग होता है और इन जंगलों में आग बहुत जल्दी से लगती है। In a nuclear reactor fission uranium 238 is brought about by thermal neutron. हालांकि थोड़ा आसान सा क्वेश्चन है प्लस टू लेवल का, बट काफ़ी पॉपुलर है। रेडियो एक्टिविटी पे इस प्रकार के क्वेश्चन हमें अक्सर देखने को मिलते हैं। अगला क्वेश्चन फिर से रेडियो एक्टिविटी से रिलेटेड है। The radioactivity attributable to radon in the air is measured by picocuries per litre. Picocurie per litre जो है ये आपका, आ, यूनिट है जब भी हम रेडियो एक्टिविटी को मेज़र करते हैं एयर में। Weathering of a granite rock produce a sedimentary rock is known as arkose. Weathering होती है जब भी आपकी ग्रेनाइट की और उससे आपके, आ, जो है सेडिमेंट्री रॉक्स जो, आ, बनते हैं उसको क्या कहते हैं, आर्कोस कहते हैं। ऐसे ऐसे शब्द थोड़े से, आ, हमें, आ, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज कर देते हैं क्योंकि हमें लगता है कि ये तो, आ, रिलेटेड नहीं है। लाइमस्टोन, शेल, ये देखने में हमें थोड़े से, आ, रिलेटेबल से लगते हैं, बट जब इस तरीके का कोई अलग से शब्द आ जाता है तो हम वहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। इसीलिए जब भी पढ़ो बहुत अच्छे से पढ़ो, ठीक है बच्चों। तो, आ, हमेशा की तरह हमने ये, आ, जो पीडीएफ है इस, आ, वीडियो का आपके ब्रॉडकास्ट लिस्ट में, आ, शेयर करा दिया है, वहाँ से इसे आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और बच्चों ये सभी क्वेश्चंस जो हैं, आ, डिफरेंट डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम से लिए गए हैं और हमें पूरी पूरी उम्मीद है कि जितने भी कंपटीशन होते हैं environmental science में इसी के आसपास आपको क्वेश्चन देखने को, आ, मिलते हैं। तो आप सभी जो है बहुत अच्छे से इन सभी क्वेश्चंस को एक बार जो है देख लेंगे और इनके आसपास जो है, आ, थोड़ा-थोड़ा डाटा आप याद करते रहेंगे, जिससे कि आपकी प्रिपरेशन और ज़्यादा जो है शार्प हो जाएगी। जो बच्चा अभी तक Envirocademy से किसी कारणवश एसोसिएट नहीं हो पाया है तो आप हमसे जुड़ सकते हैं ब्रॉडकास्ट लिस्ट के माध्यम से। थाउजेंड ऑफ स्टूडेंट्स जो है Envirocademy से एसोसिएटेड रहे हैं पिछले कई सालों से, आप भी इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। सबसे बड़ा फ़ायदा जो है हमारी ब्रॉडकास्ट लिस्ट का ये है कि आपको Envirocademy के कोर्सेज़ के बारे में पता लगता रहता है। बहुत सारे बच्चों को शिकायत रहती है कि उनको पता ही नहीं चलता कि कब हमारी जो है ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो जाती हैं, क्योंकि बहुत जल्दी सीट पूरी होती हैं। इसलिए जो है आ, हम सबसे पहले जो अपने ब्रॉडकास्ट लिस्ट के बच्चों को ही बताते हैं जब भी कोई कोर्स लॉन्च करते हैं, चाहे वो UGC NET JRF का हो, चाहे पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड या फिर कोई भी एग्ज़ाम इन्वायरमेंट साइंस से रिलेटेड। तो सिंपली आपने क्या करना है, हमारा नंबर जो है आपको पता ही है, 7696180020। इस नंबर पे अपना नाम और ईमेल आईडी लिख के आपने हमें जो है व्हाट्सएप पे रिक्वेस्ट डाल देनी है। हम आपको ब्रॉडकास्ट लिस्ट में ऐड कर लेंगे। आपको जो है छोटे-छोटे अपडेट्स इस तरीके से छोटे-छोटे नोट्स, जॉब अपडेट्स जो है मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। बस आपने हमारे नंबर को सेव रखना है बच्चों। God bless you, take care.